हेलो दोस्तों, नमस्ते, राम राम। कैसे हैं आप सब? ये देखिए, आज मैं जैकेट का गला कैसे घटाते हैं, बैक साइड का कितना घटाना चाहिए हमें ये बताऊंगी। बैक साइड की घटाई करनी भी बहुत ज़रूरी होती है, उससे गले की जो है ना शेप बड़ी अच्छी आती है। और पीछे हमारे जो गले में कहीं कई लोगों को बड़ी दिक्कत होती है, अगर हम घटाई नहीं करते तो थोड़ा सा पीछे अड़ता है गला, तो उसके लिए कितनी घटाई करनी चाहिए हमें वो बताऊंगी। और ये इसकी जो मुड्डे की कटिंग की वीडियो मैंने डाल दी घटाई करने की। और पहले पार्ट में मैंने जैकेट का ये फ्रंट जो पार्ट है ये बताया था कैसे शुरू करते हैं, फिर उसके बाद मुड्डे की कटिंग वगैरह सब मैंने बताई हुई है चैनल में, आप देख सकते हैं। और दूसरे पार्ट में जो डिज़ाइन सेट किया था पीछे वाले पार्ट में वो बताया था। और फिर तीसरी वीडियो मेरी थी इसकी जो मुड्डे की कटाई कैसे करते हैं बैक पार्ट की, और फ्रंट पार्ट में हमें कितना अंतर करना चाहिए, कितने फंदे फ्रंट में और कितने बैक में घटाने चाहिए, ये सब मैंने डाल दी वीडियो और देख सकते हैं आप मेरे चैनल में। और अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। और आज की मेरी वीडियो होगी जो बैक पार्ट का गला है उसकी हम घटाई कैसे करते हैं। देखिए, घटाई करने के लिए जो फ्रंट पार्ट है, आप ये वाले जो देख रहे हैं पट्टी से अलग मैंने यहाँ पर बीस फंदे रखे हैं, यहाँ तक पट्टी के अलग हैं और यहाँ तक बीस फंदे रखे हैं। अब मैं इसमें बीस फंदे तो ये रखूँगी जो मैंने बैक ये फ्रंट पार्ट में ये रखे हैं, और उसके बाद तीन दो एक के फंदे और लेने हैं मुझे। अब ये देखिए, मैंने इसमें बीस फंदे ये रख लिए और तीन दो और एक की घटाई इसमें मैं करूँगी, और जितने भी फंदे बीच में बचेंगे उतने मैं घटा दूंगी। अब मैं जितने फंदे मैंने इधर रखे हैं, ये देखिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ये बीस फंदे मैंने कंधे के लिए हैं जो मैंने रखे हैं फ्रंट पार्ट में। फिर इसमें मैं एक दो और तीन ये घटाई करूँगी। घटाने के बाद जो बीच के फंदे हैं, अब इतने ही फंदे मुझे यहाँ रखने हैं, बीस और तीन दो एक छः, छब्बीस फंदे मैंने इधर रख लिए। छब्बीस फंदे रखने के लिए, रखने के बाद ये जो बीच के फंदे हैं ये सब मैं घटा दूंगी।
ये देखिए, अब ट्वेंटी सिक्स फंदे मेरे ये वाले हैं इधर वाले, और ट्वेंटी सिक्स फंदे इधर वाले हैं। अब जितने भी फंदे बीच में ये बचे हैं ये मैंने इकट्ठे घटा दिए। अब ये देखिए, मैं बता देती हूँ आपको कितने फंदे हैं। तीन दो पाँच और तीन और दो पाँच, दस और दस, बीस फंदे ये मेरे पीछे बचे हैं। ये देखिए, छब्बीस इधर रख लिए मैंने, छब्बीस इधर रख लिए। और अब जितने भी बीच के फंदे थे, पाँच और पाँच दस और दस, बीस फंदे ये मेरे बीच में बचे थे, ये मैंने घटा दिए। अब मैं एक तरफ से इधर से घटाई कैसे करूँगी ये देखिए, आपको बता देती हूँ। अब ये मैंने इकट्ठे बीस फंदे घटाए हैं, तो ये अब मैं इसको पूरी सिलाई को बना लूँगी। ये सीधी सिलाई बना के और उल्टी बना के फिर मैं दिखाती हूँ यहाँ से फिर कैसे घटाने हैं। ये देखिए, ये बीस फंदे घटाने के बाद मैंने ये इधर की सीधी बना ली और एक उल्टी बना ली। अब जो इसकी तीसरी सिलाई होगी, मतलब पहले सीधी फिर उल्टी फिर ये, अब यहाँ पर तीन फंदे मुझे घटाने हैं।
तीन फंदे घटा लिए, ये देखिए। बीस फंदे घटाने के बाद फिर ये अब तीन फंदे जो है ये घटाए हैं। अब इसके बाद फिर मैं ये पूरी सिलाई बना लेती हूँ। फिर उसके बाद उल्टी बनाने के बाद फिर सीधी सिलाई पे मैं आपको दिखाती हूँ। ये पूरी सिलाई बना के फिर उल्टी बना के फिर दिखाती हूँ। ये देखिए, तीन फंदे घटाए पहले हमने, ये बीस फंदे घटाने के बाद फिर तीन घटाए, अब दो फंदे घटाने हैं। अब दो फंदे घटा लिए, फिर ये पूरी सिलाई बनानी है। ये सिलाई बना के फिर उल्टी बना के फिर दिखाती हूँ। अब देखिए, तीन दो की हो गई, अब लास्ट जो है एक फंदा और घटेगा। अब इसके बाद हमारी इधर की जो घटाई है वो कंप्लीट हो जाएगी, तीन दो एक की। अब ये बना के फिर दिखाती हूँ मैं आपको। ये देखिए, इस तरीके से तीन दो एक। ये देखिए, बैक पार्ट की ये तीन दो एक की यहाँ पर जो है घटाई हो गई पूरी। पहले बीस फंदे घटाए, फिर ती, तीन घटाए, दो एक। और अगर आपको हल्का सा और इसको गहरा करना है तो दो सिलाई आप बिना घटाए इस पे बना सकते हैं, सीधी उल्टी और। और ऐसे ही सेम बनाने के बाद फिर मैं आपको ये बताऊंगी कि ये घटाई करनी बैक की हमारे लिए क्यों ज़रूरी है। कोई भी स्वेटर हो तो ये जो छः सिलाई है ना, जैसे पहले में हमने तीन घटाए, फिर दो घटाए, फिर एक, उल्टी सीधी मिला के ये छः सिलाई बनती हैं यहाँ तक। ये घटाई करनी बहुत ज़रूरी है। मैं आपको ये बताऊंगी कि जब हम फ्रंट पार्ट जोड़ के ये जैकेट तैयार करते हैं, अगर हम बैक की घटाई नहीं करेंगे तो बिना घटाई करें हम बीस फंदे यहाँ जोड़ देंगे इसमें फ्रंट वाले में, तो ये जब इकट्ठे फंदे हमारे जैसे छः फंदे इधर और छः फंदे इधर हमने नहीं घटाएंगे तो उसके बाद हमारी जो ये पट्टी है ना, ये जब हम पहनते हैं तो ये ऐसी शेप नहीं आएगी गले की, वो हमारा ऐसे हो जाएगा क्योंकि फंदे बीच में ज़्यादा होंगे और वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। ये मैं करके आपको बताती हूँ ये कैसे ज़रूरी है और क्यों इतनी ज़रूरी है इतनी घटाई हमारी किसी भी स्वेटर में बैक की करनी। छः सिलाई की घटाई बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होती है। अब मैं इधर का बनाने के बाद तीन दो एक की दिखाती हूँ आपको।
ये देखिए, दोनों साइड से अब मैंने ये ये फंदे बीच के घटाने के बाद तीन दो एक की घटाई बैक में कर ली। अब ये छः छः सिलाई हो गई घटाई सहित। तीन दो एक, सीधी सिलाई में इधर घटाई, सीधी में इधर। तो इतनी घटाई करनी हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होती है, क्योंकि अगर हम ये घटाई नहीं करेंगे तो हमारा जो ये, जब हम ये जोड़ेंगे फ्रंट पार्ट, तो अब देखिए जैसे ये पट्टी के हैं यहाँ जोड़ेंगे, और अगर हम घटाई नहीं करते तो ये आगे वाला जब हम पहनते हैं तो ऐसे पलट जा, पटल, पलटने लग जाती है हमारी जैकेट। जब पहनने के बाद मैं आपको बताऊंगी, तैयार करके इसको दिखाऊंगी। और इसके बाद जो वीडियो डालूंगी वो मैं डालूंगी जैसे ये मुड्ढे कैसे जोड़ती हूँ सुई से, और ये जो पट्टी आगे बढ़ाऊंगी तो साथ साथ जोड़ने का तरीका भी मैं आपको बता दूंगी। इसको हम अलग से बना के बैक में जोड़ भी सकते हैं और साथ साथ बनाते हुए भी जोड़ सकते हैं। मैं अगली वीडियो इसी पे होगी मेरी।